नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे chicken pakoda. यहाँ पर मैंने ले लिया है कीमा 300 ग्राम। इसमें नमक डाल देंगे दो चम्मच और इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अब डालेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट, अदरक लहसुन का पेस्ट। आप चाहे तो इसमें विनेगर भी डाल सकते हैं और आमचूर पाउडर भी आप डाल सकते हैं। मैं इसमें आमचूर पाउडर डाल रही हूँ। इसको मिक्स कर लेंगे। अब दो हरी मिर्च काट के डालेंगे इसमें। अब हम डालेंगे इसमें अंडा। एक बाइंडिंग के लिए मैं डाल रही हूँ अंडा, बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है। चिकन मसाला एक चम्मच, काली मिर्च एक चम्मच और फिर बेसन डालेंगे दो चम्मच और कॉर्नफ्लोर डालेंगे दो चम्मच। सभी को एक साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बढ़िया से मिक्स कर लेंगे इस तरह। और फिर इसको ढक करके रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं पंद्रह मिनट। अब पंद्रह मिनट हो चुका है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप में। यहाँ पर कढ़ाई गरम हो गया है। अब हम ऑयल डाल देते हैं। ऑयल गरम होने के बाद हम इसको चिकन का जो कीमा है हम इसमें डालेंगे ऑयल में और इसको फ्राई करेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम में हम इसको फ्राई करेंगे, नहीं तो ये जलने का चांसेस बहुत ही रहता है। अब एक साइड का हो गया, दूसरी तरफ इस तरह से पलट लेंगे। देखिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। आप लोग इसको बारिश के दिन में या ठंड के दिन में एंजॉय कर सकते हैं। बाकी का जितना कीमा है हम इस तरह से ऑयल में डाल करके फ्राई कर लेंगे सेम प्रोसेस में। देखिए बहुत ही ज़्यादा चटपटा टेस्टी है। आप लोग इस तरीके से भी बनाइए। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, Share एंड subscribe कीजिए। हम्म, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। Thank you for watching.